गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम एक 3.7 वोल्ट का Battery Charging Module बनाने वाले हैं और इस Battery Charging Module को बनाने के लिए हम सारे जो कंपोनेंट है वो एसएमडी के अंदर यूज़ करने वाले हैं। जिस तरीके से हमारा मार्केट वाला मॉड्यूल आता है 3.7 वोल्ट का चालीस छप्पन, उसके ऊपर जैसे एसएमडी कंपोनेंट लगे होते हैं उसी तरीके से सारे कंपोनेंट हम भी एसएमडी यूज़ करने वाले हैं और वो भी आपको ईजिली मिल जाएंगे, वो भी घर के अंदर पड़े हुए, आपको मार्केट से नहीं लाने। तो कहाँ से कौन सा कंपोनेंट निकालना है और इसको कैसे बनाना है सारी जानकारी वीडियो के अंदर दी गई है, तो आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और अगर हो सके आपको अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑल पे सेट कर दीजिएगा। तो चलो देख लेते हैं कि इस मॉड्यूल को हम कैसे बना सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे इस मॉड्यूल को बनाने के लिए आपको मार्केट से इस तरीके का पीसीबी लेकर आ जाना है, जिसको जो है एक साइड से लकड़े का बना होता है और दूसरी जो साइड होती है उसके ऊपर जो है कॉपर का मतलब एक पॉलिश टाइप का एक लेयर रहता है। इस पीसीबी को जो है कॉपर क्लैड बोर्ड बोला जाता है, जो कि आपको मार्केट में इतना बड़ा पीस जो है 30 से 40 रुपए में मिल जाएगा। लेकिन हमें इसका एक छोटा सा पीस यहाँ पर कट कर लेना है, क्योंकि इतना बड़ा हमें इसके अंदर ज़रूरत नहीं है। जितना मॉड्यूल रहता है उतना पीस हमें इसमें से कट कर लेना है। तो देखो मैं उस पीसीबी का एक इस तरीके का इतना सा छोटा सा टुकड़ा यहाँ पर कट कर लिया हूँ और उस टुकड़े को कट कर लेने के बाद जो कॉपर वाली साइड है उसके ऊपर आपको क्या करना है कि जो स्क्रबर है उसको घिस लेना है या फिर सैंड पेपर से हल्का हल्का घिस लेना है। और घिस लेने के बाद आपको कुछ इस तरीके का जो हमारा सर्किट का डिजाइन है उसको उसके ऊपर ड्रॉ कर लेना है। तो ये डिजाइन मैंने पहले ही मार्कर से ड्रॉ कर लिया, जो परमानेंट मार्कर आता है उससे आपको इसको ड्रॉ कर लेना है। तो अब इसको मैं जो है सॉल्यूशन के अंदर डाल देता हूँ, जिसके बाद क्या होगा कि जो एक्सिस का जो कॉपर है वो सब निकल जाएगा और जो ट्रैक्स है वही बने हुए रह जाएंगे। तो मैं सॉल्यूशन के अंदर क्लीन कर लेता हूँ, उसके बाद आपको मिलता हूँ, क्योंकि सॉल्यूशन के अंदर कैसे क्लीन करना है वो आपको पता होगा और अगर नहीं पता तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं वो प्रोसेस भी डिटेल में आपको बताऊंगा। तो चलो इसको मैं क्लीन कर। गाइस यहाँ पे हमारी जो पीसीबी थी वो कंप्लीट हो चुकी है, रेडी हो चुकी है, पूरे ट्रैक इसके ऊपर आ चुके हैं। तो अब बात कर लेते हैं इसके ऊपर लगाने वाले कंपोनेंट्स की। तो यहाँ का सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट आ जाता है हमारा इस तरीके का सॉकेट, जहाँ से हमारा जो चार्जिंग का पिन है वो लग जाएगा। और इसको अगर आप देखोगे तो पीछे की साइड से 5 पिनें होती है, लेकिन इसका ए वाला जो पिन होता है ये पॉजिटिव होता है और ये लास्ट वाला जो पिन होता है ये इसका निगेटिव पिन होता है। तो इस तरीके का एक सॉकेट आपको लाना है। तो अगर आप इसको नया लाना चाहते हो तो आप मार्केट से जहाँ पे मोबाइल रिपेयरिंग होती है वहाँ से ले आ सकते हो, 10 रुपये में मिल जाएगा। या फिर मैंने जिस तरीके से पुराने निकाला उस तरीके का पुराना अगर निकालना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूँ कहाँ कहाँ पे मिलेगा। तो देखो पुराना कोई भी पावर बैंक मॉड्यूल जो कि ख़राब हो चुका है उसमें से निकाल सकते हो, कोई ब्लूटूथ स्पीकर हो गया या फिर कोई इमरजेंसी लाइट हो गया या फिर कोई पुराना मोबाइल हो गया, इस तरीके की काफ़ी सारी चीज़ों के अंदर आपको ये जो सॉकेट है ये मिल जाएगा। तो ये सॉकेट आपको एक लगने वाला है। उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके के दो एलईडीज़ लगने वाले एसएमडी। ये मैंने कहाँ से निकाले तो वो जो 12 वोल्ट की एलईडी स्ट्रिप आती है चिपकाने की टेप के तरीके की, उसमें से मैंने ये जो दो एलईडी है इनको निकाला हुआ है। तो यहाँ पे दोनों एलईडी रेड कलर के अंदर है। अगर आपको एक ग्रीन मिलता है और एक रेड मिलता है तो काफ़ी अच्छी बात है, या फिर आप दोनों भी रेड कलर के एलईडी यूज़ कर सकते हो। तो इसका ये जो साइड होता है जहाँ पे कट लगा हुआ है, ये साइड इसका निगेटिव होता है और उसके सामने का जो साइड है वो यहाँ पे पॉजिटिव होता है। तो इस तरीके के दो एलईडी आपको लगने वाले हैं। इसके बाद आपको एक इस तरीके का छोटू सा कंपोनेंट लगने वाला है, इसका नाम है रेजिस्टर और इसकी वैल्यू है 390 ओम। इसके ऊपर कोड भी लिखा हुआ है 391। तो ये रेजिस्टर मैंने कहाँ से निकाला, तो जहाँ से मैंने वो दो एलईडी निकाले उसी स्ट्रिप के ऊपर आपको ये रेजिस्टर भी मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसको ले सकते हो। उसके बाद आपको एक लास्ट कंपोनेंट लगने वाला है जो कि है डायोड। तो ये डायोड भी आपको काफ़ी सारी पीसीबी के ऊपर मिल जाएगा, लेकिन ये जो है मैंने जो पुराना C F L E D bulb रहता है उसके अंदर जो ड्राइवर सर्किट रहता है उसमें से निकाला है, तो उसके ऊपर आपको ये काफ़ी ईजिली मिल जाएगा। तो ये भी एस एम डी डायोड है या फिर मार्केट से भी ले आ सकते हो। तो अब एक बार मैं आपको सारे कंपोनेंट दिखा देता हूँ कि इसके लिए कौन-कौन से लगने वाले। तो इस मॉड्यूल को बनाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ इतने ही कंपोनेंट लगने वाले हैं। ये सॉकेट, उसके बाद ये डायोड, उसके बाद ये दो एलईडी और एक रेजिस्टर। तो चलो ये सारा जो सामान है, जो कंपोनेंट है, उसको इस पीसीबी के ऊपर मैं असेंबल कर लेता हूँ, चिपका लेता हूँ। और कनेक्शन समझाने की तो कोई बात ही नहीं है क्योंकि ये कनेक्शन ही बने हुए हैं। तो इसको मैं सोल्डरिंग आयरन से इसके ऊपर लगा देता हूँ, उसके बाद हम इसका सीधा टेस्टिंग देखेंगे। तो गाइज यहाँ पे मैंने सारे जो कंपोनेंट है उनको फिक्स कर लिया है सोल्डरिंग आयरन से। आप देख सकते हो यहाँ पे सॉकेट लगाया है और इसकी पॉजिटिव निगेटिव को यहाँ पे इन दो लाइंस के अंदर प्रोवाइड कर दिया है और यहाँ पे वो जो रेजिस्टर था उसको लगा दिया है जिससे कि ये दो एलईडी फ्यूज़ ना हो। दोनों जो एलईडी है उनके लिए एक ही रेजिस्टर का यूज़ किया गया है जो कि 390 ओम का है, मैंने आपको पहले भी बताया। तो ये जो एलईडी का निगेटिव है उसके साथ रेजिस्टर अटैच है और ये जो एलईडी का पॉजिटिव है वो सीधा सॉकेट के साथ कनेक्ट है और ये जो दूसरा एलईडी है उसका जो निगेटिव है वो तो इसी के साथ कनेक्ट है और जो पॉजिटिव है वो इस डायोड के आगे की साइड में कनेक्ट है। डायोड को हमने जो सिल्वर लाइन होती है उसको इस साइड में रखा हुआ है जहाँ पे हमारे आउटपुट की वायर है। तो इस तरीके से हमारा मॉड्यूल कंप्लीट हो चुका है। तो चलो अब इसकी टेस्टिंग देखते हैं। ये जो दो वायर है ये सीधा बैटरी के साथ अटैच हो जाएगी और यहाँ से जो है कोई भी 5 वोल्ट का जो चार्जर है वो हम लगा सकते हैं। तो चलो यहाँ पे मैं एक बैटरी को आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो ये है 3.7 वोल्ट की बैटरी, तो ये लगा दिया इसका पॉजिटिव वाला वायर और अब लगा दिया इसका निगेटिव वाला वायर। तो जैसे ही निगेटिव वाला वायर हमने लगाया तो आप देख सकते हो कि जो बैटरी की पावर है उसके ऊपर ये जो रेड कलर का एलईडी है वो आपको आई होप दिख रहा होगा कैमरा के अंदर, तो वो लग चुका है। मतलब जो बैटरी है वो सही से यहाँ पे कनेक्ट हो चुकी है। तो अब जैसे ही हम यहाँ पे चार्जर लगाएंगे तो ये एलईडी ऑफ हो जाएगा और ये एलईडी यहाँ पे ऑन हो जाना चाहिए। तो चलो यहाँ पे चार्जर लगा के देखते हैं। तो गाइज मैं यहाँ पे ये जो है माइक्रो यूएसबी वाला चार्जर लेकर आ गया हूँ 5 वोल्ट का। तो चलो इसको इसके अंदर लगाते हैं। तो देखो इसको मैं यहाँ से देखो जैसे ही ये चार्जर कनेक्ट होता है यहाँ पे तो हमारा जो ये एलईडी ऑन हो चुका है और ये एलईडी ऑफ हो चुका है और हमारी जो बैटरी है वो यहाँ पर चार्ज होना शुरू हो चुकी है। जैसे ही मैं चार्जर को हटाऊंगा फिर से ये एलईडी लग जाएगी और ये एलईडी यहाँ पे ऑफ हो जाएगी।
देखो जैसे ही चार्जर को हटाया तो ये एलईडी ऑन हो चुकी है और ये एलईडी ऑफ हो चुकी है। तो चलो थोड़ी देर के लिए बैटरी को चार्ज पे ही लगा देता हूँ मैं, क्योंकि बैटरी थोड़ा बहुत डिस्चार्ज तो है ही। तो चलो इसी तरीके से आपको बैटरी को छोड़ देना है और आधा घंटा या फिर एक घंटा के लिए छोड़ना है, 20 मिनट आधा घंटा, इतने में ही आपकी बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी, क्योंकि इससे बैटरी काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज होने वाली है। तो आई होप आपको ये जो charging module है ये काफ़ी अच्छा लगा होगा और आप इसको बनाओगे, यूज़ करोगे या नहीं, और इसके अंदर क्या कमी है वो आप मुझे कमेंट के अंदर ज़रूर से बताना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, तब तक के लिए बाय बाय।